हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। अभी नवरात्रि का त्यौहार आने वाला है और व्रत के लिए हम साबूदाने की खिचड़ी ज़रूर बनाते हैं। तो आज हमने आलू और साबूदाने की ये एकदम खिली खिली खिचड़ी बनाई है। ये बिल्कुल भी चिपकी नहीं होगी, आप देख सकते हैं ये एकदम साबूदाना खिला खिला है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। एकदम आसानी से और कम समय में ये बन के तैयार हो जाती है। तो चलिए फटाफट इस आलू और साबूदाने की खिचड़ी को बना लेते हैं। इसके लिए मैंने ये कटोरी साबूदाना को भिगो दिया था। इसको भिगोने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आप साबूदाना को अच्छे से धो लें। धोने के बाद में आप उसमें हल्का सा पानी डालें और इसे अच्छे से इस तरह से मिक्स करके आप इसे एक या दो घंटे के लिए रख दें, या फिर आप रात भर भी इसे भिगो के रख सकते हैं। लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि आप इसमें पानी ज़्यादा नहीं डालें, तभी आपके इस तरह से खिले खिले साबूदाना रहेंगे। आप देख सकते हैं इस तरह से मैश करके ये साबूदाना हमारे अच्छे से भीग चुके हैं और इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है, हमारे हाथों पर भी बिल्कुल भी पानी नहीं लग रहा है, एकदम खिले खिले ये दाने हैं। इस तरह से जब हम ये साबूदाना भिगो के तैयार करेंगे तो ये हमारी खिचड़ी एकदम खिली खिली बनेगी, बिल्कुल भी चिपकेगी नहीं। ये देखिए एकदम ये खिले खिले है। तो इस बात का आप ध्यान रखें कि साबूदाना जब भी भिगोए तो आप उसमें ज़्यादा पानी नहीं डालें, बस उसे धोकर हल्का सा उसमें पानी डाल दें। अभी हम खिचड़ी बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने ये एक कढ़ाई में एक चम्मच तेल डाल दिया है। तेल जब हमारा गर्म हो जाए तो आधा चम्मच हम जीरा डाल देंगे। अगर आप जीरा नहीं खाते हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। चार से पाँच करी पत्ता को मैंने इसमें बारीक काट के डाल दिया है। इसी के साथ में मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू को इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में कर लिया है। आप जितना आलू इसमें डालना चाहते हैं उसके हिसाब से आलू ले सकते हैं। अभी हम आंच को मीडियम टू लो कर देंगे और आलू को हल्का सा एक मिनट के लिए इस तरह से रोस्ट होने देंगे। मैंने आलू को कच्चा ही लिया है, अगर आप चाहो तो उबला हुआ आलू के पीसेस भी ले सकते हैं। अभी इसमें मैंने हरी मिर्च ली है। मैंने इसमें कम से कम पाँच छः हरी मिर्च को बारीक बारीक काट लिया है, क्योंकि थोड़ा तीखापन चाहिए। अगर आप तीखापन कम खाते हैं तो आप इसे में हरी मिर्च कम भी डाल सकते हैं और इसकी बजाय आप काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। तो मैंने काली मिर्च का इसमें यूज नहीं किया है, इसके लिए मैंने हरी मिर्च ज़्यादा ली है। अभी हम ढककर इसे मीडियम टू लो आंच पर दो मिनट के लिए पका लेंगे। ध्यान रखें कि हम बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे ताकि आलू हमारे चिपके नहीं। दो मिनट बाद आप देख सकते हैं आलू पहले से हमारे नरम हो चुके हैं। ये एकदम नहीं पके हैं, लेकिन पहले से ये नरम हो चुके हैं। अभी इसमें टमाटर डालेंगे। तो मैंने एक टमाटर को इस तरह से बारीक बारीक काट लिया है। अगर आप टमाटर नहीं खाते हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं, बिना टमाटर के भी आप बना सकते हैं। और टमाटर डालने से भी इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो मैंने एक टमाटर को बारीक काट के डाल दिया है और मिक्स कर लिया है और अभी ढक दिया है। और ढककर टमाटर को और आलू को एकदम अच्छे से पकने तक हम इसे पका लेंगे। आंच को हम मीडियम टू लो रखेंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। ये बहुत ही जल्दी पक के तैयार हो जाते हैं। अगर आपको और जल्दी है तो आप इसमें इस टाइम नमक डालकर भी पका सकते हैं। तो आप देखिए दो से तीन मिनट तक ढककर पकाने के बाद में ये आलू भी हमारे पक गए हैं। इस तरह से आप चेक कर सकते हैं, आसानी से टूट रहे हैं। तो आलू हमारे पक चुके हैं और टमाटर भी हमारे अच्छे से गल चुके हैं। अभी इसमें जो हमने साबूदाना भिगो के रखा था वो साबूदाना डाल देंगे।
और इसी के साथ में 2 चम्मच मूंगफली का पाउडर डाल देंगे। ये भुनी हुई मूंगफली का पाउडर है। मूंगफली को अच्छे से भून लेंगे और उसका मिक्सी में पाउडर बना लेंगे।
और इसी के साथ में स्वाद अनुसार सेंधा नमक डाल देंगे, यानी जो व्रत में खाया जाता है वही नमक डाल देंगे। अगर आप साधारण नमक खाते हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं, लेकिन व्रत में साधारण नमक नहीं खाया जाता, इसके लिए इसमें सेंधा नमक यानी व्रत वाला नमक डाला है। अभी इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो अभी साबूदाना को हमें पकाना है, लेकिन साबूदाना को आप इस बात का ध्यान रखें कि साबूदाना को पकाने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो बस ये बहुत ही जल्दी ये पक के तैयार हो जाते हैं। तो इसके लिए क्या करना है कि इसे ढक देंगे और आंच को एकदम धीमा कर देंगे। धीमे आंच पर एक मिनट के लिए भाप में पकने देंगे। ये बहुत ही जल्दी पक के तैयार हो जाता है। ये देखिए एक मिनट तक इस तरह से ये हमारे साबूदाने भी पक चुके हैं, क्योंकि ये भाप में ही फूल जाते हैं। तो ये हमारी खिली खिली ये आलू और साबूदाने की खिचड़ी बन के तैयार हो चुकी है, है ना मज़ेदार। तो बिना चिपचिपे ये एकदम एक एक दाना खिला खिला हुआ ये साबूदाना का है और ये आलू और साबूदाने की खिचड़ी बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुई है। फटाफट इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो अब आप कोई भी व्रत हो या नवरात्रि पे इस तरह से ये आलू और साबूदाने की खिचड़ी बना के खा सकते हैं। इसे आप दही के साथ खा सकते हैं या फिर व्रत वाले धनिए की चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो आपको ये खिचड़ी यानी ये साबूदाने की और आलू की ये खिचड़ी बनाने का तरीका कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ। और हाँ, अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, पास वाली घंटी को ज़रूर दबाएं, जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। आप सब हमेशा मेरे साथ इसी तरह से बने रहें। मिलते हैं इसी तरह से आसान रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप सबको राधे राधे।